Hi everyone and welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मूंग दाल की बिल्कुल खस्ता हलवाई वाली कचौड़ी और इसको मैं मैदे और आटे दोनों से बनाऊँगी। सो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video को। तो सबसे पहले मैदे वाले से बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया हुआ है टू कप्स ऑफ मैदा। ग्राम से अगर बताऊँ तो ये थ्री हंड्रेड ग्राम्स है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ वन टीस्पून ऑफ अजवाइन and salt as per the taste. इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। अजवाइन बहुत अच्छी होती है डाइजेशन के लिए भी एंड इससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। अब हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। एक वेल जैसा बना लेंगे सेंटर में और इसमें मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ कप ऑफ देसी घी। देसी घी का मोयन लगाने से क्या होता है, जब भी भी हम कचौड़ियाँ वगैरह सेकते हैं, आप कभी-कभी देखते होंगे कि बहुत ज़्यादा बबल्स आते हैं। इससे वो बबल्स नहीं आएंगे, कचौड़ियाँ बहुत अच्छी और खस्ता बनेंगी। मेन पॉइंट है कि देसी घी के मोयन से कोई भी चीज़ बहुत ज़्यादा खस्ता बनती है। तो हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना और अब इसका आप देख सकते हैं कि एक बॉल जैसा बन रहा है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो ये मैंने नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी यूज़ किया हुआ है, बिल्कुल भी हम इसमें गर्म पानी यूज़ नहीं करेंगे। एंड साथ ही साथ ध्यान रखें कि जो मेल्टेड घी है वो भी गर्म नहीं होना चाहिए। अगर आपका घी जमा हुआ है तो उसको पहले पिघला लीजिए, उसके बाद उसे ठंडा कर लीजिए और तभी इसमें ऐड करिएगा, वरना आटा क्या होगा उसके ऊपर पपड़ी सी आने लगेगी। तो ये एक सेमी सॉफ्ट सा हमने डो बना करके तैयार कर लिया है और आधे कप जितना मुझे पानी का यूज़ हुआ है। अब इसको ढक करके हम पंद्रह से बीस मिनट रख लेंगे। नेक्स्ट मैंने यहाँ पर ली हुई एक कप धुली हुई मूंग दाल और इसको मैंने चार पाँच घंटे पहले भिगो करके रख लिया था। इसको पीसने से पहले कुछ ड्राई मसाले वो तैयार करते हैं। वन टेबल स्पून खड़ी धनिया और वन टेबल स्पून जितनी खड़ी वाली जो मसाले वाली सौंफ आती है ना, वो मैंने इसमें डाला। इसको ड्राई रोस्ट करेंगे हल्का सा जब तक ये भून जाए और इसको हमें कॉन्टीन्यूसली चलाते रहना है। बिल्कुल लो फ्लेम पर हमें इसे हल्का सा भून लेना है। और उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ कम से कम ये दस पंद्रह काली मिर्च है। इसको मैंने गैस बंद करने के बाद ही डाला है। और अब हम इसको दरदरा पीस लेंगे तो ये कुछ इस तरीके का दिखेगा। और साथ ही साथ मैंने दाल को भी पीस लिया है। तो दाल को बिल्कुल बिना पानी के हम पीसेंगे, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं डालना है। और इसी तरीके से आधी पीसी आधी दरदरी सी दाल हमें रखनी है। नेक्स्ट ऑयल में ऐड करेंगे एक टीस्पून जितना ज़ीरा और जो हमने मसाला दरदरा पीस के रखा था उसको बस दस सेकेंड हम हल्का सा भून लेंगे। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ बेसन। तो अभी मैंने वन टेबल स्पून ऐड किया था, बाद में एक टेबल स्पून और ऐड किया है मैंने इसमें। बेसन थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें ऐड कर रहे हैं, सारा एक साथ ऐड करेंगे तो क्या होगा, लम्प्स बन जाएंगे, उसकी गुठलियाँ फॉर्म हो जाएंगी। तो टोटल मैंने थ्री टेबल स्पून यहाँ पर बेसन ऐड कर लिया है। अब इसको हम मिक्स करेंगे। ध्यान रखें कि सारी कुकिंग जो है वो लो फ्लेम पे होगी। हाँ, और साथ ही साथ मैंने ऑयल जो है पाँच से छः टीस्पून मैंने ऑयल स्टार्टिंग में डाला हुआ था कढ़ाई में।
अभी कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब नेक्स्ट यहाँ पर सारी दाल डाल देंगे। बेसन हमने इसलिए यूज़ किया क्योंकि क्या होता है कि दाल भुनने के बाद थोड़ी खिली खिली सी हो जाती है, तो बेसन क्या करता है उसको बाइंडिंग देता है, ताकि जब भी आप कचौड़ी में भरेंगे तो उसको बाइंडिंग मिलेगी। अगर आपको लगता है कि दाल ज़्यादा आपकी ड्राई आपको नहीं चाहिए, ज़्यादा खिली हुई नहीं चाहिए, तो आप एक से दो चम्मच बेसन और बढ़ा सकते हो, उससे टेस्ट पे कोई फ़र्क नहीं आएगा। अब इसको इस तरीके से करके रोस्ट करते जाएंगे जब तक आपकी दाल इस तरीके की ना हो जाए। अब आप देख रहे हैं कि दाल बिल्कुल अच्छे से भून चुकी है और खिली खिली सी थोड़ी सी हो गई है। और बेसन जो है जब हम इसको करेंगे, फिल करेंगे, तो बेसन इसको बांध करके रखिएगा। तो ये मैं बात कर रही थी, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये ज़्यादा खिली हुई हो रही है आपके लिए, तो आप इसमें एक से दो टेबलस्पून बेसन और ऐड कर सकते हैं, पर ध्यान में रखिए कि ज़्यादा ना ऐड करें वरना बेसन का टेस्ट ज़्यादा आएगा। नेक्स्ट इसमें मैं ऐड कर रही हूँ salt as per the taste and again इसको मिक्स कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून जितना धनिया पाउडर और वन टीस्पून जितना गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून हल्दी डाल देंगे और वन टीस्पून ये तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर है। अगर आप कम तीखा पसंद करते हैं तो आप हाफ़ टी स्पून यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, बट कचौड़ियाँ थोड़ी तीखी ही अच्छी लगती हैं, तो that depends on your choice. अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने गैस को कर दिया है बंद और यहाँ पर मैं ऐड कर दूँगी वन टीस्पून जितना खटाई या आमचूर पाउडर। ये मैंने हाफ़ टी स्पून का यूज़ किया था स्पून, इसलिए मैंने दो बार इससे डाला है। तो वन टीस्पून खटाई डालेंगे और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पर कोई भी हरी धनिया, अदरक का यूज़ नहीं किया है क्योंकि ये कचौड़ी मैं थोड़ी सी स्टोर कर लूँगी। और एक चीज़ मैं स्टार्टिंग में भूल गई थी, हींग, तो वो आप स्टार्टिंग में डालेगा, वो मैंने अभी बाद में डाला है, बट उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो स्टफिंग अब हमारी अच्छे से ठंडी हो चुकी है। आटे को एक बार और हम नीट कर लेंगे बिल्कुल अच्छे से, ताकि आटा हमारा स्मूथ हो जाए। और अब इस आटे को मैं पहले दो पोर्शंस में डिवाइड कर लूँगी and then I will form a log, और इसमें से मैं सेपरेट पोर्शंस को कट आउट कर लूँगी।
पोर्शंस कट करने के बाद इस तरीके से हम इसको राउंड्स बना लेंगे। एंड अब एक एक मैं बॉल लूँगी और इसको बिल्कुल अच्छे से एक फ्लैट सरफेस पर इस तरीके से स्मूथ कर लूँगी। और अब हम इसको कैसे करेंगे, देखिए इस तरीके से थंब से मैं इसको एक कटोरी जैसा बना रही हूँ। ध्यान में रखिए, ये देखिए एजेस मैं पतले कर रही हूँ और सेंटर इसका मोटा होना चाहिए। तो इस तरीके से आप भी ध्यान करके बनाइएगा कि एजेस जो हैं वो उसके पतले रखिएगा और सेंटर में इसको मोटा रखिएगा। उससे क्या होगा कि कचौड़ी को जब हम फ्लैट करेंगे भरने के बाद तो वो जो है वो फटेगी नहीं। तो इस तरीके से मैंने काफ़ी गहरी सी कटोरी जैसे बना ली है। अब उसमें हम इस फिलिंग को स्टफ़ करेंगे। ध्यान में रखिए क्योंकि ये दाल है और दाल भुनने के बाद थोड़ी कड़क हो जाती है तो बहुत ज़्यादा इसको मत भरिएगा, वरना क्या होगा कि अभी जब हम इसे फ्लैट करेंगे ना तो वो फटने लगेगी। तो बहुत ज़्यादा नहीं हमें इसे भरना है, बस इस तरीके से अब हम इसे गोल करेंगे और इसे हमें हाथों की ही हेल्प से हमें इसे बढ़ाना है, कचौड़ी का शेप देना है। तो इस तरीके से देखिए एक थंब से इसको ऐसे प्रेस करते जाइए और दूसरे पाम से इस तरीके से इसको रोटेट करते जाइए। तो इस तरीके से हम इसको बना लेंगे और ये हमारी कचौड़ी बन करके रेडी हो गई है। ध्यान में रखें कि इसमें बेलन मत यूज़ करिएगा। अब यहाँ पर मैं आपको डिफरेंस दिखाती हूँ। ये ऑयल मैंने हीट तो किया है पर ये बहुत ज़्यादा हीटेड है, इसलिए बॉल एकदम से ऊपर आई थी। अब ये देखिए ये बॉल बिल्कुल नीचे बैठी हुई, इतना ही गर्म हमें ऑयल चाहिए। ज़्यादा गर्म कर देंगे तो क्या होगा कि कचौड़ियाँ जो है वो ऊपर से जल्दी से ब्राउन हो जाएंगी और अंदर से वो अच्छी नहीं सिकेंगी। तो मैंने पहले ऑयल का टेम्परेचर बिल्कुल लो कर लिया था और उसके बाद मैंने इनको डाला है। कचौड़ियाँ सेकने का काम बहुत ज़्यादा पेशेंस का है, बिल्कुल भी इसमें हड़बड़ी मत मचाइएगा, अपने आप से इनको पलटना मत शुरू करिएगा। ये देखिए जैसे जैसे ये कुक होती जाएंगी अपने आप ऊपर आती जाएंगी। अब आपको क्या करना है कि इस तरीके से गरम तेल आपको एक स्पैचुला की हेल्प से इनके ऊपर डालना है इस तरीके से। और ये देखिए अपने आप ही ये फूलती जाएंगी, आपको इनको फुलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और एक बार आपको जब लगे कि इसमें डिज़ायर्ड कलर आ गया है, कम से कम तीन से चार मिनट लगता है इसको एक साइड से कुक होने में, फर्स्ट बार, पहली बार में, और फिर उसके बाद हम इसको टर्न करेंगे। तो ऑयल के टेम्परेचर का ख़ास तौर से ध्यान रखिएगा। मैं बार-बार इस चीज़ को रिमाइंड कर रही हूँ कि ऑयल बिल्कुल आपका लो पर होना चाहिए, बिल्कुल आराम से सेकेंगी तभी ये खस्ता और हलवाई जैसी बनेंगी। ये देखिए कितनी बढ़िया ये फूल गई हैं और बहुत ज़्यादा अभी से ये खस्ता दिख रही हैं।
तो ये जो आप क्रैक्स देख रहे हैं ऊपर, ये मोइन की वजह से है और ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि हमारी कचौड़ियाँ फटी हैं, ये इसी तरीके से बनती हैं, इनके अंदर बिल्कुल भी ऑयल नहीं भरेगा। और मैं बाद में इसको तोड़ के भी आपको दिखाऊंगी। तो इनको दो बार पलटने के बाद कम से कम तीन चार बार और हमें इन्हें पलट पलट कर सेकना पड़ता है, जब तक कि इसमें मनचाहा जो कलर है वो आ जाए, तब तक के लिए हमें इसको करना है। तो एक कचौड़ी हमारी बन के तैयार हो चुकी है।
Sound it's very crispy and मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ इसको। तो ये बिल्कुल halwai style की खस्ता मूंग दाल की कचौड़ी।
अब गेहूं के आटे के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया था और आधा कप सूजी ली थी और उसमें सेम उतना ही मैंने घी का मोयन डाला है, उसी तरीके से बेला और भरा है, उसी टेम्परेचर पर हम इन कचौड़ियों को सेकेंगे। बस सिर्फ यहाँ पर अंतर इतना है कि आपको डेढ़ कप गेहूं का आटा लेना है और आधा कप सूजी लेना है। तो ये देखिए, ये भी कितनी बढ़िया और खस्ता जो है आटे की मूंग दाल की कचौड़ी बन गई है और ये भी बिल्कुल फूली फूली सी बनी हुई है बिल्कुल। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं ना, बहुत ज़्यादा प्यारी ये कचौड़ी बनी हुई है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये आज की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। साथ ही साथ इसको तोड़ करके भी मैं आपको दिखाती हूँ।
So I'll just show you one. Uh, can you listen to this voice? It is like so crispy and I'll just break one and show it to you.
तो अगर आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बेल बटन ज़रूर से हिट कर लीजिएगा ताकि मेरे वीडियोस की आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। एंड जो लोग नए हैं मेरे चैनल पे, प्लीज़ मेक श्योर कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। So yeah till then stay blessed, keep watching my videos and bye bye from me.